गंगा किनारे बसा टाउन पटियाली कभी जिला हेडक्वार्टर हुआ करता था, आज जिला Kasganj का एक ब्लॉक है। ऐतिहासिक दृष्टि से बड़ा ही महत्वपूर्ण स्थल है। महाभारत काल में राजा द्रुपद की राजधानी पटला वती का जिक्र है, इसी कारण इसका नाम पटियाली पड़ा। तहसील पटियाली में एक कस्बा है गंजडुंडवारा,जिसका नाम पौराणिक काल में द्रोणद्वार हुआ करता था। रुद्रपुर में national school of rural development के प्रोफेसर सुभाष वर्मा ने इस क्षेत्र के बारे में बताया।
patiyali एक पौराणिक नगर है। वर्तमान में तो एक छोटा कस्बा है, लेकिन महाजनपद काल और महाभारत काल में ये एक बहुत ही वैभवशाली नगर रहा है। यहाँ पर एक मंदिर है पटाला देवी का, जिसके नाम पर ही इसका नाम पटियाली पड़ा। और पटाला देवी को महाराजा द्रुपद, जो कि काम्पिल्य नरेश थे, यानी पांचाल नरेश थे, काम्पिल्य या कम्पिल आज का है, वहाँ उनकी राजधानी थी। तो कहते हैं कि ये उनके द्वारा स्थापित मंदिर है, स्थापित मंदिर है। यहाँ पर गुरु द्रोणाचार्य जी ने भी तपस्या की इस इस स्थान पर। पास में ही पटियाली के पास एक डुंडवारा शहर है, गंजडुंडवारा जिसे कहते हैं। तो डुंडवारा के बारे में कहते हैं कि उसका असली नाम जो है वो द्रोण द्वारा है, जो बाद में अपभ्रंश होते होते डुंडवारा हो गया। और पटियाली में आप देखेंगे तो यत्र तत्र इतने खंडहर हैं प्राचीन कालीन, मध्यकालीन की जगह जगह पौरा पुरातात्विक स्थल भरे पड़े हैं यहाँ पर खंडहरों के रूप में। और मध्यकालीन जन मध्यकालीन युग में एक यहाँ पर किला जिसकी मरम्मत गयासुद्दीन बलबन ने कराई थी, कहते हैं कि ये पटियाली का किला महाराजा द्रुपद के द्वारा बनवाया गया था।
पटियाली खुसरो की जन्मस्थली है। अमीर खुसरो का जन्म बारह सौ तिरपन में पटियाली में हुआ था। प्रसिद्ध शायर, संगीतकार, गायक व लोकगीतों के लेखक, तबले के आविष्कारक थे। मध्य युग में शहाबुद्दीन गौरी ने यहाँ एक सुदृढ़ व विशाल किले का निर्माण कराया था, जो नष्ट हो चुका है। पटियाली की महत्ता इससे भी पता चलती है कि पटियाली पर कब्जे को लेकर वजीर सफदरगंज व बंगश व नवाबों के मध्य सन सत्रह सौ उनचास में युद्ध हुआ था। पटियाली अठारह सौ सत्तावन में सिपाही क्रांति की साक्षी भी है। नादिर शाह ने सत्रह सौ उनचास में जब दिल्ली में कत्लेआम का आदेश दिया तो चारों ओर हाहाकार मच गया। किसी की हिम्मत नहीं हुई कि विरोध कर सके। कत्लेआम रुकवाने के लिए यहाँ के राजा हरप्रसाद कायस्थ बिना किसी डर नादिर शाह के दरबार में पहुंचे और निवेदन के साथ एक शेर पढ़ा। कशे न माद की दिगर न तेजे नाद खुशी, मगर की जिंदा कुनी खलक राव बाद खुशी। नादिर शाह ने तुरंत कत्लेआम रोकने का आदेश दिया। अठारह सौ सत्तावन में सिपाही क्रांति की साक्षी है पटियाली। यहाँ से कुछ दूर बलवंत सिंह राजपूत का आबागढ़ का किला है। बलवंत राजपूत ने रविंद्रनाथ टैगोर को शांति निकेतन बनवाने में काफी सहयोग दिया।
आगरा का बलवंत राजपूत कॉलेज इन्होंने ही बनवाया था। पटियाली बंगश नवाब का महत्वपूर्ण क्षेत्र रहा है। क्षेत्र की देखरेख मोहम्मद बंगश खान का प्रधानमंत्री नवाब यूसुफ अली खान करते थे।